नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Manoj Rai है और मैं दिल्ली के विकासपुरी विधानसभा क्षेत्र का रहने वाला हूँ। आज मैं आपको केजरीवाल सरकार की कुछ नाकामियों के बारे में बताऊंगा, जिनकी वजह से एक मई 2021 को मैंने अपने पिताजी को कोविड की वजह से खो दिया और आज दिल्ली के सैकड़ों लोग केजरीवाल साहब की नाकामियों की वजह से ही कोविड में मारे जा रहे हैं। मीडिया के अंदर इन बुनियादी बातों को नहीं रखा जा रहा है, क्योंकि केजरीवाल सरकार ने सोशल मीडिया और मीडिया के थ्रू ऐसा नैरेटिव सेट कर रखा है कि दिल्ली में हो रही मौतों की जिम्मेदार केंद्र सरकार है, क्योंकि वो ऑक्सीजन सप्लाई नहीं कर रही है। लेकिन कुछ बुनियादी सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब केजरीवाल सरकार को देना चाहिए। सबसे पहला बुनियादी सवाल ये है कि उत्तम नगर विधानसभा, द्वारका विधानसभा और विकासपुरी विधानसभा, तीनों विधानसभाओं में करीब 25 लाख लोग रहते हैं। इन 25 लाख लोगों के ऊपर एक भी दिल्ली गवर्नमेंट का सरकारी अस्पताल आज तक नहीं बना। ये इतने लोग हैं जितने की भुवनेश्वर की आबादी है, उससे दोगुने लोग। भुवनेश्वर जैसे शहर की आबादी के दोगुने लोगों के लिए एक भी सरकारी अस्पताल दिल्ली के अंदर नहीं है, तो इसकी जिम्मेदारी किसकी है? आज यहाँ के मरीज़ दर बदर भटकते रहते हैं, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? 27 अप्रैल 2021 को जब मेरे पिताजी की लक्षण हमें कोविड के जैसे नज़र आए, तो हम लोगों ने उनके R T P C R test के लिए ट्राई किया, बट उस टाइम इतना ज़्यादा रश था कि R T P C R test नहीं हो पाया। शाम को जब उनका ऑक्सीजन लेवल कम होने लगा, 91 के आसपास आया, तो हम लोगों ने उनके ऑक्सीजन बेड के लिए ट्राई किया। इसके लिए हमने केजरीवाल सरकार के द्वारा लॉन्च की गई कोविड ऐप का इस्तेमाल किया और आपको जान के हैरानी होगी कि उसमें मुश्किल से 1200 बेड दिखाई दे रहे थे ऑक्सीजन के, और जिन अस्पतालों में बेड थे हमने करीब 3 से 4 घंटे उन पर ट्राई किया। आधों के नंबर स्विच ऑफ हैं, आधों के नंबर गलत हैं, कहीं से कोई रिप्लाई नहीं है। आखिर ये क्यों? तो पब्लिक और मीडिया को बताने के लिए तो आपने एक कोविड ऐप लॉन्च कर दिया, लेकिन इसका धरातल से कोई लेना देना नहीं है। दूसरा, 28 अप्रैल को जब हमारे पिताजी का तबीयत ज़्यादा ख़राब हुआ तो किसी तरीके से हमारे को एक ऑक्सीजन बेड मिला हमारे घर के पास में आशीर्वाद नर्सिंग होम में। हमने पिताजी को वहाँ एडमिट करा दिया। पिताजी उस नर्सिंग होम में एडमिट थे तो डॉक्टर ने उनका चेस्ट का एक्सरे कराया और उनको पता चला कि उनके चेस्ट में इन्फेक्शन है, तो डॉक्टर ने सीटी स्कैन रिकमेंड कर दिया। सीटी स्कैन के लिए 2 दिन की वेटिंग मिली। 30 तारीख को मेरे पिताजी का सुबह सीटी स्कैन हुआ और उसकी रिपोर्ट शाम को आई और डॉक्टर ने बोला कि इनके चेस्ट में इन्फेक्शन काफ़ी ज़्यादा फैल गया है, अब उनको रेमडेसिविर चाहिए। रेमडेसिविर हमारे को नहीं मिले। डॉक्टर ने हमारे को बोला कि ब्लैक मार्केट से ले आओ, ब्लैक में भी नहीं मिल रहे। अब आप बताइए कि जब केंद्र सरकार ने साफ साफ ये डिसाइड कर दिया है कि रेमडेसिविर के सारे इंजेक्शन हॉस्पिटल के थ्रू ही पेशेंट्स को मिलेंगे, तो आशीर्वाद नर्सिंग होम को भी उसका कोटे के रेमडेसिविर इंजेक्शन मिले, तो वो हम लोगों के पेशेंट्स को या हमारे पिताजी जैसे लोगों को क्यों नहीं मिले?
इसकी कालाबाजारी रोकने के लिए दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन जी क्या कर रहे हैं? क्या इसकी ज़िम्मेदारी भी मोदी सरकार लेगी? हर चीज़ के लिए आप मोदी सरकार पर ठीकरा फोड़ देते हैं, ये गलत है। दिल्ली के लोगों ने आपको चुना है। दस दिन पहले कोई मेरे को भी बोलता ना केजरीवाल सरकार दिल्ली में गलत काम कर रही है तो सच बताऊँ मैं भी इसको अपोज करता। मुझे लगता था केजरीवाल सरकार सच में बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन हकीकत धरातल से कोसों दूर है, क्योंकि मैं भी कहीं ना कहीं उनके द्वारा फैलाए गए सोशल मीडिया और मीडिया पे जो कुचक्र है, उनकी जो एडवर्टाइजमेंट है, उससे भ्रमित हो गया कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ज़मीनी हालात बहुत दूर हैं। उसके बाद जब हमने पिताजी को आशीर्वाद नर्सिंग होम में एडमिट कराया तो वहाँ ऑक्सीजन की सप्लाई ऑक्सीजन कंसनट्रेटर पे थी। 24 घंटे दिल्ली में बिजली देने का दावा करने वाले केजरीवाल सरकार की हकीकत ये है कि एडमिट करने के चार दिन के अंदर पिताजी की हॉस्पिटल की लाइट कम से कम दस बार गई। आप बताइए, जनरेटर स्टार्ट होने में 25 से 30 सेकंड लगते हैं। क्रिटिकल मरीज जो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर पे है वो कैसे अपनी लाइफ को सर्वाइव करेगा जब लाइट ही नहीं है? तो 24 घंटे बिजली आप देने की बात करते हैं, लेकिन हकीकत में नहीं है सर। सच बोल रहा हूँ, आप चेक कर लीजिए किसी भी एरिया में दिल्ली के। सर, दुख तो तब होता है जब ये पता चलता है कि आपके विधायक सात सात सौ ऑक्सीजन सिलेंडरों को अपने पास जमा करके बैठे हुए हैं, उसकी ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं। आम आदमी कैसे जिएगा सर? सर, चार दिन का हॉस्पिटल का बिल मेरे पिताजी का दो लाख के आसपास आया। एक आम आदमी कहाँ से इतना पैसा लेके आएगा? उसके बाद आपने बोला कि हज़ार मोहल्ला क्लिनिक हमने बनाए। सर, पाँच साल में हज़ार मोहल्ला क्लिनिक बनाने का आपने दावा किया था, लेकिन बने साढ़े चार सौ, उसमें से आधे से ज़्यादा बंद है और बाकी जो है आपके रिश्तेदारों और एम एल एस के घर पे चलते हैं। ना उसके अंदर कोई बुनियादी सुविधाएँ हैं जहाँ हम कोविड को लेकर जा सकते हैं। जब एक मई 2021 को मेरे पिताजी की कोविड से डेथ हो रही थी, उससे थोड़ी देर पहले जब उनका ऑक्सीजन लेवल 75 पे आया तो डॉक्टर ने बोला कि उनको वेंटिलेटर पे शिफ्ट करना है। हमने फिर से आपके एप्लीकेशन को देखा, कहीं वेंटिलेटर खाली नहीं था। आप बताइए कि दिल्ली एक साल से कोरोना से जूझ रही है, लेकिन आज भी वेंटिलेटर्स की कमी क्यों है सर? या इसके लिए भी मोदी सरकार जिम्मेदार है? सब चीज़ों के लिए मोदी सरकार जिम्मेदार है, तो सर फिर आप अपने पद से इस्तीफ़ा दे दीजिए, मोदी सरकार और लेफ्टिनेंट गवर्नर को ही दिल्ली चला लेने दीजिए। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं जो मेरे को मेरे को नज़र आ रही हैं, उसमें ये है कि आप पूरी दिल्ली में विधानसभा हमारी और विकासपुरी उत्तम नगर को छोड़ दीजिए, पूरी दिल्ली में आपने एक नया सरकारी अस्पताल नहीं बनाया। क्या इसके लिए भी मोदी सरकार से परमिशन चाहिए या इसके लिए भी हम लोग आपको मोदी सरकार के पास भेजें? सर, दूसरों पे इल्ज़ाम लगाने से पहले ज़मीनी हकीकत को समझिए। हम आपके सपोर्टर थे सर, लेकिन ज़मीनी हालात अपने पिताजी को खोने के बाद आप ये ये चीज़ें आपसे हमसे उम्मीद मत करिए कि हम आपको सपोर्ट करेंगे। आपकी कलई खुल चुकी है सर, और आपको ये देश माफ़ नहीं करेगा, ये दिल्ली आपको कभी माफ़ नहीं करेगी। धन्यवाद।